जय हिंद साथियों, आज हम करने वाले हैं इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के मेन इंपॉर्टेंट MCQs जो आपके upcoming exam UPSC, EPFO, PCS exam या फिर SSC CGL जैसे एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है यहाँ से, जिसको हम डेट और इवेंट के साथ समझेंगे। मेरा नाम है Vijay Singh राजपूत। अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर जरूर करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला है पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905, बंगाल का विभाजन 1905। देखिए, उस समय बंगाल बहुत ही बड़ा क्षेत्र हुआ करता था, तो अंग्रेजों की मेन कोशिश रहती थी कि कैसे हम इंडिया को, भारत को तोड़े। और जो है उन्होंने बंगाल में क्या किया कि 1905 को, यानी वहां पर जो है एक लॉर्ड कर्जन करके ब्रिटिश वायसराय हुआ करते थे, उन्होंने 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन किया। बंगाल का विभाजन उन्होंने दो हिस्सों में किया है, पहला हिस्सा बंगाल प्रॉपर और दूसरा हिस्सा East Bengal and Assam. Bengal proper के अंदर कौन कौन से हिस्सा आता था? बंगाल प्रॉपर के अंदर आता था वेस्ट बंगाल, उड़ीसा और बिहार, और ये ईस्टर्न बंगाल और असम में आता था बंगाल देश के कुछ हिस्सा और असम यानी कि पूरा पूरा नॉर्थ ईस्ट एरिया।
उसके बाद 1905 को एक और मूवमेंट की शुरुआत हुई। उस मूवमेंट का नाम था स्वदेशी मूवमेंट। स्वदेशी मूवमेंट 1905 को तीन लोगों ने मिलकर चलाया, वो थे लाल बाल पाल। लाल यानी कि लाला लाजपत राय, बाल यानी कि बाल गंगाधर तिलक, पाल यानी कि बिपिन चंद्र पाल। इन तीनों ने मिलकर इस आंदोलन की शुरुआत करी और इन्होंने कहा कि आज़ादी का रास्ता हम खुद निकालेंगे, हमें कांग्रेस की कोई खास ज़रूरत नहीं है। उसके बाद 1906 को कलकत्ता सेशन हुआ, जिसके प्रेसिडेंट हुआ करते थे दादा भाई नौरोजी। चलिए, उसके बाद 1906 को मुस्लिम लीग। देखिए क्या हुआ, अंग्रेज जो है वो भारत की यूनिटी तोड़ना चाहते थे, तो अंग्रेजों ने मुस्लिम के कुछ लीडर को अपने पास बुलाया और उन्हें कहा कि साहब हम आपकी बड़ी इज्जत करते हैं और ये जो हिंदू लोग हैं ये आपकी बिल्कुल इज्जत नहीं करते और आपके योगदानों को नकारा जा रहा है, और जिसे भड़का के मुस्लिम लीडर के अंदर उन्होंने इनसिक्योरिटी पैदा कर दी। तो उस समय जो लीडर हुआ करते थे वो थे आगा खान और समीउल्लाह खान, और उन्होंने 1906 को मुस्लिम लीग यानी ऑल इंडियन मुस्लिम लीग की स्थापना कर दी। और क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि ये ऑल इंडियन मुस्लिम लीग जो है वो उसकी गठन 1906 को हुआ, कहाँ हुआ? तो इसका आंसर है ढाका में हुआ। कहाँ हुआ? ढाका में हुआ। उसके बाद 1907 को सूरत में स्प्लिट ऑफ कांग्रेस, यानी कि स्प्लिट ऑफ कांग्रेस में दो भागों में बांटा गया, एक है नरम दल और एक है गरम दल। और उस समय जो वहाँ के प्रेसिडेंट हुआ करते थे उनका नाम था रास बिहारी घोष।
1909 को मार्लो मिंटो एक्ट रिफॉर्म हुआ। मार्लो मिंटो एक्ट क्या है बताता हूं मैं आपको। इसमें अंग्रेजों ने मुसलमान को एक खास विशेष तरह का आरक्षण दिया और अंग्रेजों ने मुसलमानों को ये खास तरह का विशेष आरक्षण इसीलिए दिया ताकि हिंदू और मुस्लिम में और भी ज़्यादा भिड़ंत हो।